Hello everyone, welcome to my YouTube channel तो हाले में जो SSB lecture ship के लिए exam हुआ था उसमें से हम आज botany question paper को बहुत ही detail way में analysis करेंगे with explanation तो आप लोग वीडियो को पूरा जब्रो देखेगा और अगर आपका कोई कुछ doubt बगरा है कोई कुछ particular question में तो वो doubt भी इस वीडियो से clear हो जाएगा कुछिन देखे लिखा गया है इन कोलियो कीट दा थालास इस सो कोलियो कुछिट में थालस किस तरह का होता है option ने simple unbrust filament होता है उसका या फिर branch filamentous form होता है heterotrichos form होता है या फिर साइफोनासियस तो देखे कोलियो कीट जो एक green आलगा है उसमें आप लोगों को heterotrichos form मिलता है heterotrichos यानि इसमें दो तरह के system भाय देता है एक होता है prostate system और दूसरा होता है erect system इस तरह के system को हम heterotrichos form कहते है वहीं दूसरी और अगर साइफोनासियस का देखेंगे साइफोनासियस मतलब यह सीनोडसाइटिक कंडिशन होता है जहां पे जो थालस होता है वह ब्राश्ट तो होता है लेकिन इन में किसी भी तरह का partition नहीं होता यानि कि अगर यहां पे कहीं पे भी कुछ damage हुआ तो यह सभी के सभी cellular contents उस damage से निकलाते है तो वह साइफोनासिय कंडिशन जो कि भावकेरिया में देखने को मिलता है बाकि brushed filamentous form आप लोगों को डेर सारे algae में देखने को मिलता है और simple unbrush जैसे कि लामिनेरिया से alginate obtained होता है alginate जो कि एक फियोफाइसी के फियोफाइसी आलगी के सेल्वाल में पाय जाता है फियोफाइस तो आपको लोगों का रोक्यूड माना जाता है तो यहां पर question no.2 का answer हो जाएगा option भी धाय अटर्म से काईसल गूर्ण किया जाता है उसके बाद question question no.3 the life cycle of batracospermum is so batracospermum का life cycle किस तरह का होता है haplontic, diplontic, diplobantic या पिर haplomatic तो इसका भी easy answer है हो है haplomatic haplomatic यानि इसमें जो दो फेज होंगे वो haploid होंगे और एक फेज होगा diploid ठीक है वहीं दूसरी और अगर diplobantic में देखेंगे यहां पर दो फेज होंगे diploid और एक फेज होगा haploid इसलिए इसको diplobantic कहते हैं इसलिए आप लोग अगर इसको notice कि होंगे haplomatic haplomatic आपको batracospermum में देखने को मिलता है और diplobantic आप लोगों को polycyponium में देखने को मिलता है वहीं अगर होता है हम hapl περι sleeping का बात करें हाप्रोंड इक मतलब यहां पर पूराиф सेखल होता है इसका एक च्छोटा सा पार्ट जो की जएगोड होता है वही में वह ही हाप्लोड structure होता है, बाकी सारे के सारे deploy होता है, वही हाप्लोटिक में सभी के सभी हाप्लोड होता है, सिर्म जाइकोट को छोड़के, तो यहाँ पर आप लोगों का याणसर हो जाएगा, पात्रकोसपर्मम का हप्लो बायॉंटिक यानि यह होगा ट्राइफेजिक इनमें तीन फेज आते हैं ट्राइफेजिक हप्लो बायॉंटिक होगा इसका राइट एंसर उसके बार next question तो chloroplast in oidogonium में chloroplast किस तरह का होता है या फिर कौन से सेप का होता है reticulate, stilet, girdle, या फिर cup set तो chloroplast जो oidogonium में होता है वो reticular shape का है reticulate यानि network shape का, network gel की तरह जाल तो अगर आप लोग Excel देखोगे oidogonium को इस तरह तो आप लोगों को इस तरह से natural की तरह इसके chloroplast देखने को मिलेंगे वहीं stilet आप लोगों को कहा पर देखने को मिलेगा stilet वाला आपको jignema में देखने को मिलेगा jignema यानि star shape का होगा cup shape आप लोगों को clamidomonas में देखने को मिलेगा गर्डेल सेप आप लोगों को यू लोथ्रिक्स में देखने को मिदा गर्डेल यानी कोलार लाइक इस तरह का कोलार लाइक सी सेप क्या होंगे ठीक है तो इसका जो राइट एंसर है फोल का ए होगा इसमें उसके बाद वही आप यहां पर कुशेंग दिया गया है फोली सेफनया में कौन सा स्ट्रक्चर अस्टेस उप्रोफषाइज होता है हप्रोड कार्पोसपॉरमों में कार्पोसपॉरखाइज हाप्रोड होता है तो यह भी कैंसल हो जाएगा उसके बाद एख रिख कांसेप टेकल conceptacle आप लोगों को fucus में देखने को मिलता है fucus और बचा आप लोगों का diploid tetrasporophyte ये सही है क्योंकि यहाँ पे आपका जो tetrasporophyte है ये बाद में tetra जो spore बनाता है tetraspor ये होते हैं haploid ये याद रखिएगा ये ही एक difference है कि यहाँ पे tetrasporophyte diploid होता है लेकिन या इसका tetraspor और बाट्रकस फोर्मों का monospore ये दोनों की दोनों haploid होते हैं याद रखिएगा यहाँ पे आप ऐसा confused मत होएगा कि tetraspor deployed होता है polycypening नहीं tetraspor haploid होता है क्योंकि वो जो tetraspor अंजियम में बनता है वो meiosis करके बनता है लेकिन इसका tetrasporophyte वो diploid होता है इसी से tetraspor meiosis करके बनता है ठीक है उसके बन नेक्स पॉच्चिन अन आसको कार विदाउट आन ओस्टियल यानि जो आप लोगों का यह फिलामेंटर स्टेराइल फिलामेंट एक लोबस ट्रक्चर बनाता है और इसमें विदाउट आन ओस्टियल यानि ओपनिंग किसी भी हालत में कुछ भी कहीं से भी ओपनिंग नहीं होगा तो उस तरह का एंब्री योलोगी प्लांट एंब्री लोगों अपलोगा क्लिष्टो ग्याम फ्लावर पड़ा होगा यानि थे दर फॉर विच नेबर ओपन तो ये इसमें हो जाएक पैरी थेसियल ओपन पिल्ष नेविव और यानि ओर यूद्व बोलेंगे यहां पर वीदाउट ओस्ति स्पेसलाइज स्ट्रक्चURE humid ओन दिर्ट में भी दिर्ट में तो देखें रयबोजों तो प्रोकैरोattend में भी पाए जात हैंक्त लगों काफ्रण्ट में जो गोल्गी होता है उसको हम के नांसे जानते है लाइसोजो म्स आप लोग सूसाइडल वैक्स का नाम के बचा हामारा जो यह सबसे पिक्ट्यूलियर है कि इसको फंगल शेल को यानि फंगल सेल में लोगहेंगो और यह लोगुआ ब्लाजम मेंब्रे के इन फोल्डिंग से बने होते in saccharomyces saccharomyces में सबसे common type का asexual reproduction कौन सा है fragmentation, sporangio spores, conidia, saccharomyces आप confused ऐसे हो सकते हैं क्योंकि यह ascomycetis को belong करता है तो ascomycetis में आपका conidia formation होता है और asexual में तो fragmentation तो common feature होगे सभी में पाया जाता है लेकिन अगर bodding देखें बड़िंग तो बड़िंग सिर्फ पर सिर्फ आप लोगों का सबसे most common type of saccharomyces में पाया जाता है क्योंकि देखें बड़िंग तो bacteria बगएर में भी होते हैं दूसरे आलगी बगएर में होते हैं fungus में भी होते हैं लेकिन जो बड़िंग होता है वो specially most common method of और sexual reproduction in saccharomyces होता है इसलिए saccharomyces को हम बड़िंग इस्ट से भी बड़िंग इस्ट के नाम से भी जानते हैं बड़िंग इस्ट भी बोला जाता है बड़िंग इस्ट ठीक है उसके बाद next इडिबल फंगस भॉलभारियला भॉलवासी इस commonly known आज तो यह जो एक यह भी एक एक इकोनोमिक इंपोर्टन्स कोश्चेन आया है तो इसको हम भॉलभारियला भॉलवासी को कॉमनली किस नाम से जानते हैं पैडिश्टर मस्रूम बटन मस्रूम स्टीट टेक मस्रूम या फ टेलूटो स्पोर्स होते हैं उसका स्ट्रक्चर किस तरह को था है तूसल यानि बाइसेल विद टू नुकलिय इन इच तू सेल फॉइडवान नुक्लियोस इन इच दो न्यूक्लियस देखने को मिलता है इसी को हम मैच्योर टेलीडो स्पोर कहते हैं और जो पक्सिनिय ग्रामीने स्टिटी इसी को ब्लाक स्टेम रश्ट आप वीट बोला जाता है और उसका जो ब्लाक कलर भी इसके बज़े से है क्योंकि यह जो थिक वाल में कबर हुआ रहता वह काफी ज़दा डार्क कलर का होता है ठीक है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा टू सेल्ट विट टू न्यूक्लिय यहां पे होंगे इस सेल्ट क्योंकि इसके बाद वाला स्टेज में आप लोगों को क्या बनता है एपिवेसिडियों हाइपोवेसिडियों जहां पे हर एक सेल्ट से आप लोगों को चार-चार बेसिडियों स्पोर देखने को मिलते हैं ठीक है उसके बाद इसी ब्रोड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक फंजिसाइड इसमें से कौन सा बाला ब्रोड यूज किया जाता है सिस्टमिक फंजिसाइड के इस आप से कॉपर सल्पेट, सल्पेट लाइम से बना हुआ रहता है लेकिन यह गलत अपसों है सल्फर रस्ट नहीं होता है मॉर्किर कंपर्ण तो आप लोग टॉक्सिक होता है रहा हमारा कार्बेन डेजिम यह है हमारा राइट एंसार जो कि ब्रोड ली यूज किया जाता है उसके बाद साइट्रस कैं यह जानथे मुना संप्राइब जीए जाता हो आपसों हमारा पॉटकार्ण शोलन से तो इसका जो राहि आएटेंसर है जानथे मुना से insopodus ठीक है यहाँ पर question को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया ओप्शन को यहाँ पर साइटरी ना देकर जानतों मना साक्षनोपोडिस दिया गया उसके बाद टोबाय को मजा एक virus TMB spreads rapidly in this way तो जो TMB किस तरह से कौन से mode of transmission ज्यादा प्रिफर करता है प्रोपाःटाइन सर्फेसली आप लोगxit प्र्मीशन या फिर फंगस ट्रांस्मिशन क्या बेकानिकल है इसका जो राइट एंसर ना होते है उस में से यह विप्लोच मेंकल होता है तो इसका राइट एंसर बेकानिकलent ट्रांस्मिशन होगा उसके में तो क्याप सीड़ भाइरस हमें मालूम है वाइरस जो होते हैं वो दो चीजों से बने रहेते हैं एक होता है उसका प्रोटीन पार्ट और दूसरा होता है नुकलीक असीड और कोहीं कहीं कॉंप्लेक्स में कुछ कार्बॉइडरेट कुछ लिप प्रोटीन से बनाएं आप कंफ्यूज होकर लिपोप्रोटीन बिल्कुल क्लिक बिल्कुल भी एंसर नहीं होगा प्रेप्टिडोग लाइकन तो नहीं हो सकता क्योंकि यह बैक्टेरिया में पाय जाता है ठीक है उसके बाद नेक्स्ट कोश्चिन सेप टीएंभी इच का स्ट्रेकाल सेब होता है तोियोंकि स्ट्रक्टरी फिल्स का की स्ट्रक्टरी सफ्रक्टर अप्छन ओधर पकूष्ड है जुड़ी एक रह सेफ बनाते उसके बाद तो प्लांट भाइरस यह भी याद रखेगा मोस्ट अब दी प्लांट भाइरस बियर सिंगल स्ट्रंडेड आरेने यह याद रखेगा उसके अमाद question number 17 one of the following is an endospore producing bacterial genus bacteria का कौन सा जिनस है जो की endospore produce करता है और आप लोग को मालूम है endospore जो adverse condition को withstand करने के लिए produce करते हैं तो उसमें से mesococos होगा bacillus होगा methylosinus होगा या फिर streptomyces होगा तो देखिए इसका सबसे यह जो आप लोग अगर इसको गेस से भी मारोगे तो यह आप लोग कहीं के बे पर्टिकुलर ली पिकुलर सिच्वेशन में नहीं देखने को मिलागा लेकिन bacillus आप लोगों को commonly observe देखने को में जाएगा हलाकि bacillus आप लोगों का एंडॉस पर प्रोड्यूस करता है उसके बाद question number 18 this organism is useful in the production of antibiotic oxytetracyclin तो इसमें से कौन सा organism को यूज किया जाता है oxytetracyclin प्रोड्यूस करने के लिए streptomyces rhinocos streptomyces erythreus streptomyces benazuli या फिर streptomyces gracious तो इसका राइट रेंसर है streptomyces rhinocos से आप लोगों का antibiotic oxytetracyclin बनाया जाता है उसके बाद इन photosynthetic bacteria the pigment containing particles आर तो photosynthetic bacteria में जो pigment containing particle बोला गया ठीक है इसमें organelle नहीं बोला गया याद रहते हैं organelle होता क्योंकि bacteria एक प्रोकेर्स है और प्रोकेर्स में और गने साफसेट होता है यहां पर सिर्फ बोला गया pigment containing particle उसको protoplast कहते हैं porotoplast कहते हैं chloroplast कहते हैं यहां पर chromatophore या फिर arrangement में पाया जाता है ठीक है इसका अंसर होगा chromatophore उसके बाद इन ऑसिलाटोरिया reproduction टेक्स प्रेस त्रू एकिनिट्स एंडोस्पोर्स सेल डिविजन हर्मोगुनिया यह भी बहुत ईजी सा यहां पर मान लीजिए यह dead हो जाएंगे तो यह concave structure बनाएंगे इस तरह से दोड़ साइट से और यह part बन जाएगा एक होर्मोगुनिया यह part बन जाएगा दूसरा होर्मोगुनिया और यहीं से break होगा आपका जो filament रहेगा यह पिर trichome कहा जाता है trichome यहां से तुटेगा तो यह एक होर्मोगुनिया बन जाएगा और यह एक होर्मोगुनिया बन जाएगा उसके बाद this meristem is present in the sporophyte of anthoceros तो यह bryophytes में bryophytes से question आए है तो इसमें से कौन सा meristem पाया जाता है bryophyte के sporophyte तो आगर आप लोग bryophyte के sporophyte देख्योंगे जिसको hornwort भी कहा जाता है इस तरह का structure होता है एक bulbous food होता है और एक long capsule होता है ठीक है लंबा सा के बीच में जो meristem पाया जाता है इसको हम intercalorie meristem कहते हैं ठीक है मैं कलर से बता देना intercalorie meristem यहां पे पाया जाता है between capsule and food ठीक है उसके बाद next कि one of the following helps in the dispersal of sports in markancy इन में से markancy का sports dispersal के लिए कौन कौन सा चीज मदद करता है यहां पे भी देखिए आप लोग easily option elimination technique से यह answer कर सकते है राई जो आटेच्मेंट के लिए मदद करता है scales protection के लिए एपिकल टिप को protect करने के लिए अगर आप लोग ने sporophyte किसी भी ब्राइफट का देखा होगा तो उसमें कहीं न कहीं आप लोग को सीडो इलाटरस चाहे हो या पिर इलाटरस हो देखने को मिला ही होगा तो इसका राइट अंसर है इलाटरस जो कि हाइग्रोस्कोपिक नेचर के होता है और न मारकंजिया में दो थिकेनिंग बैंड देखने को मिलते है यह आद रखेंगा टूस्पाइरल थिकेनिंग बैंड इलाटरस में देखने को मिलते है और यह sports dispersal के लिए मज़द करते हैं उसके पार देखे है दीज़ प्लांट्स वर यूज़ीजिकल ड्रेसिंग इन प्ले स्पैगनम ब्रायम तो देखिए यह भी बहुत इजी सा है यह भी इकोनोमिक इंपोर्टान्स ऑफ ब्राइफट से आया है और इसका राइट अंथर है स्पैगनम स्पैगनम को इसलिए कॉट्टन मॉस भी कहा जाता है यह याद रखेगा कॉट्टन मॉस अगर पूछा जाए डायरेक्ट स्पैगनम ना पूछके तो हम आप यह अंसर करेंगे कॉट्टन मॉस स्पैगनम को कहा जाता है ठीक है उसके बाद नेक्स्ट कुस्चिन इन ब्राइफट्स दो ग्यामेटोफाइटी जनेरिशनी जोलो इस इंडिपेंडेंट बोथ ग्यामेटोफाइटी जनेर रहता है क्योंकि यह अपना फूड सिंदेशिस खुद कर सकता है लेकिन इसके उपर जो डिपेंड करता है उसका स्पोरोफाइट तो हमारा उप्सटन हो जाएगा तक क्या मेटोफाइटिक जनेरिशनी इस ओल्वेज इंडिपेंडेंट इसको किसके भी जरूरत नहीं है क् खुद से खुद फूट सिंदेशिस कर सकता है करके अपना खुद का फूड प्रड्यूस कर सकता है लेकिन आपका एक हैं जहां का उसके एप पार्ट में डिभाइड कर देंगे ताकि मैं आप लोगों को हर एक कुश्चन का बहुत ही डीटेल वे में एक्सप्लेंड कर सको अगर आप लोगों कई पर्टिकुलर कुश्चन में डाउट हो तो वह भी डाउट क्लियर हो जाए दो लास्ट कोशीन हम 25 को देखते हैं क्यूंकि इस में 100 कोश्चन है तो چार कार्ट में इसको देखलेंगे and aquatic species of rixia is rixia का कौनाrho species? मैं और दोठों आपको फ्राइफेट मता ते रहा हूँ एक है along और य। और रिक्सियो कारफ सठग्श रिक्सियो कर्पस नाटन्स ठीक है रिक्सियो कार्पोस नाटन्स रिक्सियो कार्पोस नाटन्स यह तीनो ब्राइफट तीन ब्राइफट आक्वाटिक स्पीसिस के होते हैं तो इसी के साथ मैं यह फर्स्ट पार्ट कंप्लेट कर रहा हूँ इसके बाद मैं नेक्स्ट पार्ट और तीन पार्ट लाओंगा और मैं पूरा detail explain करूंगा हर एक question का और वीडियो अगर आपने पूरा देखा है तो चैनल को जरूर लाइक कीजिएगा share कीजिएगा और subscribe कीजिएगा अपने दोस्ते के साथ share कीजिएगा जल्द ही मैं caught up वाला वीडियो भी upload करने वाला हूँ तो मिल्दे ने नेक्ष्ट रूरे में थैंक्यू